करेंगे। Mumbai से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, बड़ी खबर Mumbai से आ रही है। क्रिकेट जगत से जुड़ी ये बड़ी खबर है। विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ दी है। भारतीय टीम के कप्तान हैं। T20 world cup के बाद कप्तानी छोड़ेंगे विराट कोहली। तो इस वक्त की बड़ी खबर खेल जगत से जुड़ी हुई। भारतीय टीम के कप्तान, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली जो हैं, उन्होंने कप्तानी छोड़ने का फैसला लिया है। T20 world cup के बाद कप्तानी छोड़ देंगे विराट कोहली। और इस खबर पर हमारे खेल संवाददाता विशाल पंडित जुड़ गए हैं। विशाल, विराट कोहली कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर चुके हैं, क्या कारण है इतनी जल्दी ये फैसला?
देखिए, कई दिनों से ये बातें कहीं सुनने में आ रही थी कि विराट कोहली आज कप्तानी से इस्तीफा दे देंगे, कल दे देंगे, लेकिन ये फाइनल होगा T20 world cup के बाद विराट कोहली कैप्टनसी छोड़ देंगे। लेकिन उसके बाद अरुण धूमल जो कि कोषाध्यक्ष हैं बीसीसीआई की, जब के Knews उनसे बातचीत की तो उन्होंने साफ कहा था कि ऐसा कुछ नहीं है, ना ही हमने ऐसा कोई प्लान किया है और ना ही ऐसी बात विराट से की जाती है। लेकिन उसके बाद आज ट्वीट कर उन्होंने खुद इस बात की जानकारी दी कि T20 world cup नहीं रहेंगे, चाहे अगर उनके <clears throat> किसी है बाकी के दो और फॉर्मेटों में तो बना सकता है। मैं एज प्लेयर और एज अ बैट्समैन टीम के साथ जुड़ा रहूंगा और अपने कैरियर को जो 5 साल और मेरा कैरियर बचा उसके साथ खेलूंगा <clears throat> और एज अ प्लेयर मैं टीम के साथ जुड़ना चाहता हूं। और आईसीसी के चैंपियनशिप में जब भी बात आती है, आईसीसी की कोई ट्रॉफी होती है तो विराट कोहली का खाना वहां पर खाली जाता है। लगातार कोई बड़ी ट्रॉफी ना जीत पाने का एक टीस है। तभी उन्होंने कहा कि T20 world cup के बाद मैं T20 team की कप्तानी छोड़ दूंगा। और उसमें सबसे बड़ा नाम जो आगे आ रहा है जो कप्तान बनने के लिए, <clears throat> उसमें नाम रोहित शर्मा का है और टेस्ट में अजिंक्य रहाणे का। तो
विशाल, ये माने कि रोहित शर्मा का नाम पहले भी चर्चा में था। अगर बात करें आईपीएल मैचों की, जो Mumbai इंडियंस टीम के कप्तान है रोहित शर्मा, और लगातार Mumbai इंडियंस को वो कई ट्रॉफी जिता चुके हैं। एक बड़ा कारण, एक बड़ी वजह यह भी है रोहित शर्मा को कप्तानी देने की।
बिल्कुल शैलेंद्र सही कह रहे हैं आप, क्योंकि जिस तरह रोहित शर्मा एक मैच्योर कैप्टन के रूप में उभर के आए थे, 5 ट्रॉफियां जिता चुके हैं वो और एक दो सीरीज भी उन्होंने भारत को जिताई है। तो कहीं ना कहीं जैसे एक दौर में गंभीर और महेंद्र सिंह धोनी को चेक किया जा रहा था, न्यूजीलैंड को 5-0 से हराया था गंभीर की अगुवाई वाली टीम ने। उसके बाद कहा जा रहा था कि गंभीर कप्तान हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेकिन इस बार रोहित शर्मा को फुल प्रूफ कप्तान बनाया जाएगा। टेस्ट में कैप्टनसी मैं आपको बता रहा हूं, टेस्ट में कैप्टनसी अजिंक्य रहाणे को मिलने जा रही है और वनडे T20 world cup के बाद रोहित शर्मा कप्तानी करेंगे।
विशाल, ये माने कि अब जो Mumbai इंडियंस का जो प्लेइंग 11 है उनके लिए भी अच्छी खबर है, क्योंकि रोहित शर्मा अगर कप्तान होंगे तो अपने चहेतों को ही मौका देंगे।
हैं, क्योंकि T20 world cup की टीम भी अगर आप देखें तो 6 प्लेयर्स, जब वो कप्तान नहीं है मुंबई इंडियंस की टीम में लगातार प्लेयर्स इतना अच्छा परफॉर्म करते हैं, कप्तान का इतना ज्यादा उनको साथ मिलता है, तो वहां पर भी 6 प्लेयर जो हैं वो मुंबई इंडियंस के ही हैं। तो कप्तान हो ना हो, जो प्लेयर अच्छा खेलेगा वो टीम में आएगा, लेकिन कहीं ना कहीं एक सॉफ्ट कॉर्नर हो जाता है मुंबई से जब वो आते हैं। मुंबई के प्लेयर ठाकुर को अगर ले लें तो तमाम प्लेयर जो मुंबई से आते हैं लेकिन मुंबई इंडियंस से खेलते नहीं है, लेकिन 6 प्लेयर मुंबई इंडियंस के हैं।
बिल्कुल, शुक्रिया विशाल तमाम जानकारी के लिए।
और
तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, भारतीय क्रिकेट टीम के जो कप्तान है विराट कोहली, उन्होंने T20 world cup के बाद T20 कप्तानी छोड़ने का फैसला लिया और टेस्ट कप्तानी की छोड़ने की बात जो है वो भी सामने आ रही।